Hi everyone, welcome back to our channel. मैं हूं शिवानी। आज थोड़ी सी डिफरेंट वीडियो लेके आई हूं। I hope आपको पसंद आए और आपके काम आए। आज की वीडियो ना I think her category के लोगों के लिए फ़ायदेमंद हो सकती है, चाहे आप वर्किंग वीमेन हो, housewife हो, अभी आप स्टूडेंट हो, आप मेल हो या फीमेल हो, सर्विस वाले हो या बिजनेस वाले हो, I think हर किसी को इससे कुछ ना कुछ टिप्स ज़रूर मिल जाएंगे। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपना पूरा जो आपका हफ्ता होता है उसे कैसे मैनेज करो ढंग से, और उसे मैनेज करने के लिए आपको वीकेंड पे कुछ ऐसी चीज़ें करनी होंगी कि जब छुट्टी वाला दिन होता है ना उसमें ही कुछ तैयारियां ऐसी करके रख लो कि आपका जो पूरा हफ्ता है ना वो स्मूथली निकले। आप कुछ ऐसी तैयारियां कर लो कि पूरे हफ्ते की आपकी जो टेंशन होती है, छोटी-छोटी चीज़ों में जो आप हसल करते हो, वो चीज़ ना हो। तो weekly planning आपको कैसे करनी है वो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ज़रूरी नहीं है जो चीज़ें मैं करती हूँ वो सब की सब आपको करनी है। मेरा मतलब यह है कि इसमें से जितनी चीज़ें आपको लग सकता है आप अप्लाई कर सकते हो और अपनी लाइफ को ईजी बना सकते हो, वो आप ट्राई कर लेना। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दूसरे लोगों के साथ में और सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस channel को। और मुझे ये भी ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि अगर आप इस तरीके की और वीडियोस देखना चाहते हो जो कि आपकी लाइफ को थोड़ा सा इजी बना दे, तो मुझे बताइएगा, मैं ऐसे और वीडियोस भी लाती रहूँगी। आइए शुरू करते हैं अब, let's get started. देखिए, सबसे ज़्यादा जो मशक्क़त होती है कि पूरे हफ्ते में क्या बनाया जाए, क्या खाया जाए, और पर्सनली मेरे घर में ना इस चीज़ पे इतना ज़्यादा टाइम वेस्ट होता था कि हर किसी की एक तो चॉइस अलग-अलग है। अब हर किसी की चॉइस के हिसाब से चीज़ें सोचना, एक इंसान के लिए एक चीज़ अगर बना दी गई, उसका आज एक पर्टिकुलर चीज़ खाने का मन है, तो बाकी लोगों के लिए दूसरी चीज़ें सोचना, तो इस तरीके से ना मेरा टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट होता था। और मल्टीपल चीज़ें बनाने के लिए तैयारियां भी ज़्यादा करनी पड़ती हैं, टाइम ज़्यादा लगता है, एफर्ट ज़्यादा लगता है और थकान भी ज़्यादा हो जाती है, तो दूसरे काम करने के लिए भी एनर्जी नहीं बचती। तो इस चक्कर में मेरा तो बहुत सारा टाइम चला जाता था खाने को लेके। एक चीज़ जो हमने करना शुरू करी, सबसे पहली बात तो ये कि वीकेंड वाले दिन, छुट्टी वाले दिन जाके सबसे पहले तो हफ्ते भर के लिए सब्जियां, हफ्ते भर के लिए फ्रूट्स जो भी चाहिए हमें वो ख़रीद लिए। क्योंकि होता क्या है ना कि हफ्ते के बीच में अगर आपको ऐसा लगे कि, अ, ये पर्टिकुलर चीज़ बनानी है लेकिन वो घर में अवेलेबल ही नहीं है, तो या तो आप जाके लाओगे या फिर देखोगे कि घर में क्या अवेलेबल है, घर में वही एक दो अगर ऑप्शन होंगे तो उनमें से ही आपको देखना पड़ेगा, चीज़ें रिपीट करके बनानी पड़ेंगी। सो it's better कि आप एक छुट्टी वाला दिन अपना रख लो। देखिए, बहुत सारे लोगों के सैटरडे संडे दो दिन ऑफ होते हैं, तो एक दिन सैटरडे वाले दिन आप चिल मार लो और संडे वाले दिन आप बाहर चले जाओ, या संडे वाले दिन घर पे आराम कर लो, सैटरडे वाले दिन अपने सारे काम निपटा लो। अगर जिस किसी का सिर्फ एक ही ऑफ है तो मैं बोलूँगी कि आप थोड़ा सा टाइम को मैनेज करिए। ऐसा नहीं है कि आप सारा दिन घर पे चिल ही कर रहे हैं और बाकी पूरा हफ्ता फिर आप परेशान हो रहे हैं। थोड़ा सा टाइम निकाल के अपना उस एक छुट्टी वाले दिन का, चाहे आधा दिन निकाल लो, चाहे कुछ घंटे निकाल लो, लेकिन प्लीज़ थोड़ा सा मैनेज कर लो अगर उस टाइम को, तो पूरा हफ्ता बहुत ईजीली निकल जाएगा। सो, हमें क्या करना है ना, अपनी छुट्टी वाले दिन थोड़ा सा शॉपिंग पे जाना है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जो महीने भर का राशन खरीद लेते हैं, अपनी ग्रॉसरी खरीद लेते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जब जो चीज़ ख़त्म हो गई वो लेने जाते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल बिजनेस वाली जो फैमिली होती है, मिडिल क्लास जिनके घर में बिजनेस होता है, उनके घर में यही रूल होता है कि जो चीज़ ख़त्म हो गई तब मंगा लेंगे। इस चक्कर में काफ़ी सारी चीज़ें होता है कि आपके घर में नहीं होती हैं। तो ये भी आप कर सकते हो कि जैसे छुट्टी वाला दिन अगर कल है तो उससे एक दिन पहले आप चीज़ों को देख के एक लिस्ट बना लो कि क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत है। साथ में मार्केट में जो सीजनल फ्रूट आ रहे हैं, जो सब्जियां आ रही हैं, जिसका भी सीज़न चल रहा है, उस हिसाब से वो भी ख़रीद लाइए छुट्टी वाले दिन ही। अब क्या है ना, आपको ज़्यादा सोचना नहीं पड़ेगा क्या बनाना है। जो चीज़ें आपने ली हैं छुट्टी वाले दिन <laughs> उसको ही आप इस तरीके से देख लीजिए कि अच्छा मैंने चार तरह की सब्ज़ी ली है, इस दिन ये बन जाएगा, ये बन जाएगा, ये बन जाएगा, ये बन जाएगा। उसी दिन ही जब आप उन सब्जियों को धो रहे होगे, स्टोर कर रहे होगे अपने फ्रिज में, ये भी चीज़ ध्यान रखिए कि जिस दिन आपने ख़रीदा है उसी दिन सब्जियों को, फ्रूट्स को अच्छे से धो के, पोंछ के, अच्छे से उन्हें अरेंज करके आपको फ्रिज में अपने लगा देना है। अब सिर्फ आपको ये डिसाइड करना है कि किस पर्टिकुलर डे पे कौन सी सब्ज़ी आपको बनानी है। कुछ ऐसी सब्जियां होती हैं जिनकी शेल्फ़ लाइफ बहुत ज़्यादा नहीं होती, उनको आप पहले बना लीजिए, जो ज़्यादा दिनों तक चल जाएंगी उन्हें बाद में बना लीजिए, किसी दिन दाल बना लीजिए। अब जो चीज़ें आपने ली हैं अपने मूड के हिसाब से, जिस दिन जो खाने का मन हो उस हिसाब से आप बना सकते हो। और अगर आपको इतना भी नहीं करना तो पहले से ही हफ्ते के शुरू में ही डिसाइड करके एक चार्ट पे लिख लो, इस दिन ये बनेगा, इस दिन ये बनेगा, इस दिन ये बनेगा, इस दिन ये बनेगा, तो और भी ज़्यादा आपकी लाइफ ईजी हो जाएगी। दूसरा सबसे ज़्यादा टाइम टेकिंग जो चीज़ होती है वो है कपड़े। और अगर आप बाहर जाने वाले इंसान हो, वर्किंग हो, तब तो मतलब ये इतना ज़्यादा स्ट्रेस देता है ना हमें कि कौन सा कपड़ा धुला हुआ है, कौन सा कपड़ा प्रेस किया हुआ है, मैचिंग इसका बन रहा है या नहीं बन रहा है, इसके साथ में फुटवेयर कौन से पहनने हैं। सो, इतना ज़्यादा टाइम आपका सुबह का वेस्ट होता है ना। इट्स बेटर कि आप अपना जो वीकेंड वाला डे है उसको डिसाइड करो कि अगर आपने कपड़ों की ढेरी बना ली है ना कि धुलने हैं तो धो लो उन्हें लग के। ऐसे नहीं है कि उसे आप टालते जा रहे हो और जो आपकी वार्डरोब में कुछ भी नहीं बचा है तब आप उसे धोने लगे हो, नहीं। वीकेंड वाले दिन आपको अपना सारा वो जो कपड़ों का ढेर है जिसे धोना है उसे धो लीजिए और प्रेस भी करा लीजिए। और अगर आपसे खुद से प्रेस नहीं होती है तो मैं बोलूँगी कि आपके आसपास जो भी प्रेस वाले भैया हैं, एक पोटली बनाइए उन कपड़ों की और अपने प्रेस वाले भैया को दे के उनसे प्रेस करा लीजिए। एक बार जब आपके पास प्रेस होके कपड़े आ जाएंगे, उन्हें अपनी अलमारी में अच्छे से लगा लीजिए हैंगर्स पे।
और फिर आपको बस जिस दिन जो पहनना है आपके सामने है, जिस दिन जो कलर पहनने का मन हो उसे उठाइए और पहन लीजिए। एक और प्रो टिप यहाँ पे ये है कि जब आप इन कपड़ों को अपनी अलमारी में लगा रहे हो तो संडे मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे के हिसाब से पहले से ही अरेंज कर लें, तो वो वाली चीज़ भी ख़त्म हो गई कि आज क्या पहने इनमें से भी, तो वो भी पहले से अरेंज कर लें। उनके साथ अगर जो चीज़ें आपको चाहिए, फॉर एग्जाम्पल सॉक्स या फुटवेयर आपको देखने हैं या कोई एसेसरीज़ देखनी है, जैसे गर्ल्स हैं तो उन्हें पर्टिकुलर किसी ड्रेस के साथ की कोई ज्वेलरी पहननी है तो वो भी उसी टाइम पे ही डिसाइड कर लें, तो पूरे हफ्ते का कितना ज़्यादा आप अपना टाइम सेव कर पाएंगे। सो, इस तरीके से आप अपने कपड़ों की भी प्री planning कर सकते हैं, जो कि आपका काफ़ी ज़्यादा टाइम सेव करेगा। अब नेक्स्ट जो आपका टाइम खाता है ना चीज़, वो है क्लटर्ड चीज़ें। अगर आपकी अलमारी पूरी जैसे भरी पड़ी हो, आपको उसमें से चीज़ें ढूंढनी हो, आपके अंडरगारमेंट्स आपने ठीक से अरेंज करके नहीं रखे हैं, आपके सॉक्स आपने ऐसे ही भर रखे हैं, अपनी एसेसरीज़ आपने ढंग से नहीं लगाई हुई हैं, तो ये चीज़ें आपका कितना ज़्यादा टाइम वेस्ट करेंगी ना, आपको खुद ही पता होगा। और आप परेशान भी होते हो, स्ट्रेस में भी आ जाते हो, अरे यार ये नहीं मिल रहा, वो नहीं मिल रहा, आपका दिमाग अलग ख़राब होता है, टाइम अलग वेस्ट होता है। सो इट्स बेटर कि अपने जो छुट्टी वाले दिन है ना उनको यूटिलाइज़ कीजिए कुछ ना कुछ अपना अरेंज करने के लिए। जैसे कि एक छुट्टी वाला दिन पकड़ लिया आपने कि अपनी अलमारी आपको ढंग से लगानी है, एक छुट्टी वाला दिन पकड़ लिया आपने कि अपना मेकअप या एसेसरीज़ वगैरह जो है वो ठीक से करके रखनी है। बहुत सारे लोग जो ऑफिस जाते हैं वो अपना घर आके जो सामान है वो ऐसे ही पटक देते हैं, और कितनी बारी ऐसा होता है कि उन सामान को ढूंढने में ही आपका इतना ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है। सो इट्स बेटर कि हर चीज़ की एक जगह आप निर्धारित कर दें कि ये वाली पर्टिकुलर चीज़ यहीं ही रखी जाएगी। तो ये थी मेरी नेक्स्ट टिप, टिप नंबर फोर, कि हर चीज़ की एक जगह आप निर्धारित करिए और अपने थोड़ा कॉन्शियस का यूज़ करके उन चीज़ों को वहीं रखिए, ताकि आपको चीज़ों को ढूंढने में टाइम वेस्ट ना करना पड़े और इजीली आपको सामान मिल जाए। ऑफिस से आके जैसे अपना पर्स है या अपनी कीज़ है, जहां उनकी आपने जगह बनाई है उन्हें वहीं पे ही रखें ताकि अगले दिन आप वहीं से ले जाएं। तो इस तरीके से चीज़ें अच्छे से भी रहती हैं, उनकी शेल्फ़ लाइफ भी बढ़ती है और चीज़ें आपको ढूंढनी नहीं पड़ती, आपका टाइम नहीं ख़राब होता। मेरी लास्ट टिप आप लोगों के लिए ये है कि अपने आप को बेटर मैनेज करने के लिए आप लिस्टिंग करना शुरू कीजिए, लिखना शुरू कीजिए चीज़ों को। जैसे टू डू लिस्ट होती है, काइंड ऑफ दैट. अगर आपके वीकेंड के कुछ प्रायोरिटीज़ हैं कि ये करना है, ये करना है, ये करना है, उन्हें लिख लीजिए ताकि आप कुछ भी भूलो ना। और एक कहीं ना कहीं आपके माइंड में भी ये प्रेशर रहेगा कि जो चीज़ें मैंने लिखी हैं मुझे कंप्लीट करनी है। ये आपका जो आलस है ना उसे भी थोड़ा भगाने का काम करेगा कि अरे यार ये काम बचा पड़ा है, इसे करना है। सेम वे मैं तो इवन अपनी डेली की भी लिस्ट बना के रखती हूँ कि मुझे क्या-क्या आज काम करना है, सुबह उठ के मैं लिख लेती हूँ और उसके हिसाब से अपना डे जो है उसे अरेंज करती हूँ कि कब का क्या मुझे कैसे करना है। और अगर किसी दिन कोई काम जैसे रह गया, मैंने चार काम डिसाइड किए थे, उसमें से अगर मेरे तीन हुए, एक बच गया, तो अगले दिन मुझे पता होता है कि ये वाला काम मुझे करना ही करना है, ये कल से पेंडिंग पड़ा हुआ है। तो कहीं ना कहीं आप अपने खुद के इंचार्ज बन सकते हैं और ख़ुद को काम असाइन कर सकते हैं, जिससे कि आप बेटर तरीके से खुद को ऑर्गेनाइज़ कर पाएँ। देखिए, चीज़ों को टालते रहना, चीज़ों को मिसमैनेज करके रखना, चीज़ें बिखरा के रखना, ये ऐसा लगता है कि जैसे हम तो फ्री होके जी रहे हैं, लेकिन इस तरीके से आप अपना बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट कर देते हैं। ये चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस देती हैं और कहीं ना कहीं आप you know ठीक से फंक्शन नहीं कर पाते। जितना ज़्यादा आप चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करोगे अपनी लाइफ में, अपनी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करके रखोगे, उतने ही ज़्यादा आपको मेंटल पीस मिलता है, आपका टाइम कम वेस्ट होता है और जो पूरे हफ्ते में आपका वैसे ही स्ट्रेस चलने वाला है, आपका काम की टेंशन होने वाली है, तो इन छोटी छोटी चीज़ों की टेंशन है आपको क्यों चाहिए? तो क्यों ना थोड़ा सा टाइम निकाल के अपने इस पूरे हफ्ते की planning कर ली जाए वीकेंड वाले दिन पे, ताकि स्मूथली आपका ये पूरा वीक जा पाए। मुझे बताना मेरे टिप्स आपको कैसे लगे। बहुत छोटी छोटी सी बातें हैं, लेकिन अगर आप इन्हें अप्लाई करने लग जाओ ना तो ये इतना बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर देंगी ना आपकी लाइफ में, आप रियली मुझे थैंक यू बोलोगे। सो प्लीज़ अप्लाई कीजिए इन चीज़ों को और अगर फ़ायदा लगता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में आके ज़रूर बताइएगा, मुझे अच्छा लगेगा। और अगर आप चाहते हो मैं ऐसी और वीडियोस बनाऊं तो वो भी मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मैं चलती हूँ, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। उसके लिए आपको channel को सब्सक्राइब ज़रूर करना पड़ेगा ताकि आप मेरी और भी आने वाली वीडियोज़ देख पाओ। अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर।